किसी भी competitive exams को क्लियर करने के लिए आपकी calculationspeed बहुत अच्छी होनी चाहिए, लेकिन अच्छी होनी चाहिए और अच्छी है में बहुत फर्क है। So hello students, my name is Azhar Khan and welcome to my YouTube channel Khantrickster. आज के इस क्लास में हम बात करेंगे how you can increase your calculationspeed. लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। सो, देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है use pen paper as minimum as possible. Pen और पेपर का आप कम से कम यूज करें, चीज़ों को ओरल ज़्यादा सॉल्व करने की कोशिश करें, क्योंकि एक तरफ अगर आप पेन और पेपर का यूज़ करें और दूसरी तरफ हज़ारों लाखों बच्चे उसी चीज़ को ओरली सॉल्व कर रहे हैं तो वहीं पर आप हज़ारों लाखों बच्चों से पीछे रह जाएंगे, है ना। तो इसलिए ट्राई करें ज़्यादा से ज़्यादा आप चीज़ों को ओरल सॉल्व करें। सेकंड है remember tables up to 30, squares up to 30 and cubes up to 20। मान लीजिए आपका एक सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन आ जाता है और उसमें आपको मल्टीप्लाई करना पड़ गया 27 इंटू 6। अगर आपको टेबल याद होगा तो आप एक सेकंड में इसका आंसर दे देंगे, 27 इंटू 6 162। अगर टेबल याद नहीं हुआ तो आप यहाँ पर आपका दो ढाई मिनट अपना वेस्ट कर देंगे। ऐसे ही स्क्वायर्स अप टू 30 और क्यूब्स अप टू 20 याद रखने हैं, क्योंकि मोस्टली सिंप्लीफिकेशन में इनका यूज होता है, राइट। अब चलते हैं अपने थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो ये थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है ऐड 2 डिजिट और 3 digit numbers in mind. At least हमें 2 और 3 डिजिट वाले नंबर्स जो कि ऐड हो रहे हैं उनको माइंड में सॉल्व करना चाहिए। कैसे, किस तरीके से आपकी अप्रोच होनी चाहिए। देखिए मान लीजिए आपको 28 प्लस 57 दिया होता है, है ना, तो आप क्या करेंगे, पहले 20 और 50 को ऐड करेंगे। 20 और 50 को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा 70, और माइंड में ही 8 प्लस 7 15 ऐड कर लिया, 15 इसमें ऐड कर लेंगे तो वो 85 हो जाएगा। तो ये चीज आपको माइंड में ही सॉल्व करनी चाहिए, पेन और पेपर का कम से कम यूज करना चाहिए, है ना। सो देखिए multiply 2 digit numbers in this way, 48 multiply 23 आ गया मान लीजिए। सो आप इसको क्या करेंगे, माइंड में ही 40 प्लस 8 करेंगे, 40 को इंटू 23 करेंगे, 40 इंटू 23 मतलब 23 इंटू सिर्फ 4 करना है आपको। सो कितना आ जाएगा 23 इंटू 4, 23 का टेबल आपको याद होना चाहिए, है ना। सो देखिए 192 होता है 23 इंटू 4 और 0 का 0 लगा दिया मैंने, राइट। 23 इंटू 8 किया वो होता है 184, अगर आपको टेबल याद होगा ऑलरेडी, है ना। तो चीजें देखिए कितनी इजी हो जाएंगी अगर आपको टेबल्स लाने। जो फर्स्ट 2 पॉइंट्स मैंने आपको बताए वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 920 प्लस 184 आपको डायरेक्ट आपने 1104 माइंड में ही सॉल्व कर लिया विद इन 5 सेकेंड, है ना। अब देखिए फोर्थ पॉइंट जो है fraction values in percentage and vice versa. आपको फ्रैक्शंस की वैल्यू पता होनी चाहिए कि 1 बाई टू फिफ्टी परसेंट होता है, 1 बाई थ्री thirty three point three three percent होता है, और इसका उल्टा भी। अगर कहीं आपने देख लिया 66.66% तो कैलकुलेशन इजी करने के लिए आप उसको क्या लिख देंगे, टू अपॉन थ्री लिख देंगे। सो ये 4 पॉइंट हो गए हमारे। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट हम एंड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है हमारा फिफ्थ पॉइंट, और जो कि है मॉक टेस्ट।
ये सब करने के बाद आपने सिलेबस कंप्लीट किया, आपने इन चीज़ों का ध्यान रखा और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर ली, लेकिन अगर आप मॉक टेस्ट नहीं कर रहे हैं तो ये सारा चीज़ क्या है, पूरा टोटली वेस्ट है। तो मॉक टेस्ट आपको रेगुलर बेसिस पे देना है। पहले शुरुआत करना है दिन में एक टेस्ट देने से, फिर धीरे धीरे इसकी फ्रीक्वेंसी इंक्रीज करनी है और एटलीस्ट जब एग्जाम नज़दीक आ जाए तो आपको डेली सॉल्व करने हैं एटलीस्ट फाइव मॉक टेस्ट। और मॉक टेस्ट भी किस तरीके से आपको प्रिपेयर करने हैं, मॉक टेस्ट को एनालाइज करना है कि कहाँ पर आपको ज़्यादा टाइम लग रहा है, किस सेक्शन में सबसे ज़्यादा टाइम लग रहा है, पहले फिर उस सेक्शन पे कमांड कीजिए, फिर सेक्शन से आप आइए क्वेश्चन की तरफ कि आपको किस क्वेश्चन में आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट हो रहा है, तो उसको धीरे धीरे एनालाइज करेंगे आप, आपकी क्या हो जाएगी, स्पीड बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। और आप देखेंगे जहां पर आप पहले स्कोर कर रहे थे 100 आउट ऑफ 200, सो आप करने लगेंगे उसको आप 150 प्लस पे पहुंच जाएंगे जब इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे। सो, आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video.